प्रिय विद्यार्थियों, नमस्कार। यूट्यूब के इस चैनल पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। कल के वीडियो में हमने भ्यसो अभ्यम सूत्र तक का अध्ययन किया था। आज हम चतुर्थी बहुवचन के युष्मभ्यम और अस्मभ्यम शब्दों की सिद्धि से प्रारंभ कर रहे हैं। सब में सिद्धि की वही प्रक्रिया है। मैं पुनः पुनः दोहराती हूँ कि आपको इस प्रक्रिया का सही क्रम ज्ञात हो जाए। युष और अस दोनों से मदिक प्रत्यय लगाने पर, अर्थात युष प्लस मदिक और अस प्लस मदिक, युष में श हलंत होगा और अस में भी स हलंत होगा। युष में, युष्मद में जो श षटकोण वाला श है और वह हलंत है, तो युष प्लस मदिक और अस प्लस मदिक बराबर युष्मद और अस्मद शब्द बनते हैं। कृत समास के द्वारा युष्मद और अस्मद की प्रातिपदिक संज्ञा होती है। शौच समोट सूत्र के द्वारा युष्मद और अस्मद शब्दों से परे सु आदि 21 प्रत्ययों की प्राप्ति होती है और बहुषु बहुवचनम सूत्र द्वारा बहुत्व की विवक्षा में चतुर्थी बहुवचन का भ्यस प्रत्यय लगाने पर युष्मद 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 प्लस भ्यस तथा अस्मद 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 प्लस भ्यस रूप बनता है। स्वरूपाणाम एक शेष एक विभक्त सूत्र द्वारा दो युष्मद शब्दों का लोप करने पर और दो अस्मद शब्दों का लोप करने पर युष्मद युष्मद प्लस भ्यस और अस्मद अस्मद प्लस भ्यस रूप, दो शब्दों का लोप किया है तो एक ही शब्द बचेगा, युष्मद प्लस भ्यस और अस्मद प्लस भ्यस रूप रहते हैं। तब भ्यसो अभ्यम सूत्र के द्वारा युष्मद और अस्मद शब्दों से परे भ्यस के स्थान पर अभ्यम आदेश होकर युष्मद प्लस अभ्यम और अस्मद प्लस अभ्यम रूप बनते हैं। तब शेषी लोप सूत्र के द्वारा टी अद का लोप करने पर यहाँ युष्मद और अस्मद में युष्मद शब्द के अंत में जो अद है वो टी है और अस्मद में भी अस्मद के अंत में है वो टी है, उसकी टी संज्ञा होती है। तो हमें केवल इतना ही लिखना है कि शेषी लोप सूत्र के द्वारा टी अद का लोप करने पर युष्म प्लस अभ्यम, युष्म में म हलंत हो जाएगा प्लस अभ्यम, ऐसे ही अस्म प्लस अभ्यम, अस्म में म हलंत हो जाएगा तो अस्म प्लस अभ्यम बराबर युष्मभ्यम और अस्मभ्यम रूप सिद्ध होते हैं।
शेषे लोप सूत्र के द्वारा ही युष्मद और अस्मद के अंतिम दकार का लोप करने पर युष्म में म पूरा रहेगा, अस्म में भी म पूरा रहेगा। तो युष्म प्लस अभ्यम और अस्म प्लस अभ्यम रूप बनते हैं। तब अतोगुणे सूत्र के द्वारा अ प्लस अ के स्थान पर पररूप एकादेश अ होकर युष्म म हलंत अभ्यम बराबर युष्मभ्यम तथा अस्म म हलंत अ तथा भ्यम बराबर अस्मभ्यम रूप सिद्ध होते हैं। अब अगला शब्द देखिए, युष्मद और अस्मद की पंचमी के एक वचन के रूप, त्वत और मत। यहाँ भी प्रारंभ करेंगे हम युष से मदिक प्रत्यय लगाने पर तथा अस से मदिक प्रत्यय लगाने पर युष्मद और अस्मद शब्द बनते हैं। और कृत तद्धित समासास्य सूत्र के द्वारा युष्मद और अस्मद की प्रातिपदिक संज्ञा होती है। सौजस समोट सूत्र के द्वारा युष्मद और अस्मद से परे सु आदि 21 प्रत्ययों की प्राप्ति। द्वय की और द्विवचन एकवचन सूत्र के द्वारा एकत्व की विवक्षा में पंचमी एकवचन का घसी प्रत्यय लगाने पर युष्मत प्लस घसी और अस्मत् प्लस घसी रूप बनते हैं। तब अगला सूत्र प्रवृत्त होता है और अगले सूत्र की फिर हम पहले हम सोदाहरण व्याख्या करेंगे, उसके बाद सिद्धि में क्या लिखना है वह पंक्ति में बताऊँगी। तो अगला सूत्र है एक वचनस्य च। युष्मद और अस्मद शब्दों से परे पंचमी के एक वचन, ब्रैकेट में आप लिख दीजिए गसी, गसी प्रत्यय है पंचमी एक वचन का। तो युष्मद और अस्मद शब्दों से परे पंचमी के एक वचन के स्थान पर अत आदेश होता है। यह अत आदेश अनेकाल होने से संपूर्ण स्थानिक के स्थान पर होता है। जैसे युष्मद प्लस घसी और अस्मद प्लस घसी में घसी पंचमी एक वचन का प्रत्यय लगा हुआ है। अतः एक वचन से सूत्र से, या हम सूत्र की व्याख्या कर रहे हैं तो प्रस्तुत सूत्र से भी लिख सकते हैं। अतः प्रस्तुत सूत्र से गसी के स्थान पर अत आदेश होकर युष्मद प्लस अत तथा अस्मद प्लस अत रूप बनते हैं। तो इस प्रकार से एक वचन से सूत्र की है सोदाहरण व्याख्या हो गई। अब हम पुनः सिद्धि की ओर चलते हैं। सिद्धि में हम एक वचनस्य च सूत्र के द्वारा यह लिखेंगे कि एक वचनस्य च सूत्र से घसी के स्थान पर अत आदेश होकर युष्मद प्लस अत और अस्मद प्लस अत रूप बनते हैं। तब त्वमौ एव एक वचने सूत्र द्वारा युष्म और अस्म के स्थान पर क्रमशः त्व और म आदेश होकर त्व अद अत और म अद अत रूप बनते हैं। तब शेषी लोप सूत्र के त्व अद अत और म अद अत रूप बनते हैं। तत्पश्चात अतो गुणे सूत्र के द्वारा त्व में स्थित अ और आगे अद का जो अ है वह गुण है, इसलिए यहाँ अतो गुणे सूत्र लगेगा। तो आप लिखिए सिद्धि में अतो गुणे सूत्र के द्वारा पररूप एकादेश अ होकर त्वद अत और मद अत रूप बनते हैं। तब शेषी लोप सूत्र के द्वारा टी अद का लोप करने पर त्व में वह हलंत हो जाएगा, त्व अत बराबर त्वत, और मद अत स्थिति में टी अद का लोप करने पर म हलंत हो जाएगा तो म अत बराबर मत रूप सिद्ध होते हैं। तथा शेषी लोप सूत्र द्वारा ही अंतिम दकार का लोप करने पर त्व अत और म अत रूप रहते हैं तथा अतो गुणे सूत्र के द्वारा पररूप एकादेश अ होकर त्व व हलंत हो गया, अ त बराबर त्वत, म म हलंत हो गया, अ त बराबर मत रूप सिद्ध होते हैं। तो इस प्रकार से त्वत और मत रूप सिद्ध होते हैं। प्रिय विद्यार्थियों, आप यह विशेष रूप से ध्यान रखिए कि शेषे लोप सूत्र हम जहाँ भी लगाते हैं तो उसके दोनों अर्थों को हमें लगाना है। एक तो अंतिम दकार का लोप होता है और एक टी अद का लोप होता है। जैसा कि मैं सभी जगह जहाँ जहाँ शेषे लोप सूत्र लगता है वहाँ वहाँ साथ साथ बता रही हूँ। अब पंचमी बहुवचन का रूप युष्मत और अस्मत, इन रूपों को हम सिद्ध करेंगे। प्रक्रिया वही है, युष प्लस मदिक और अस प्लस मदिक से युष्मद और अस्मद शब्द बनते हैं। कृतद्धित समास से युष्मद और अस्मद की प्रातिपदिक संज्ञा, स्वौजस समौट सूत्र से युष्मद और अस्मद से परे सु आदि 21 प्रत्ययों की प्राप्ति होती है। और बहुषु बहुवचनम सूत्र के द्वारा बहुत्व की विवक्षा में पंचमी बहुवचन का भ्यस प्रत्यय लगाने पर युष्मद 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 प्लस भ्यस रूप और अस्मद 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 प्लस भ्यस रूप बनते हैं। स्वरूपाणाम एक शेष एक विभक्तौ सूत्र के द्वारा दो युष्मद शब्दों का और दो अस्मद शब्दों का लोप हो जाने पर युष्मद प्लस व्यस और अस्मद प्लस व्यस रूप बनते हैं। यहाँ भ्यसो अभ्यम सूत्र के द्वारा युष्मद और अस्मद शब्दों से परे भस भ्यस के स्थान पर अभ्यम आदेश प्राप्त होता है, किंतु अग्रिम सूत्र द्वारा उसका निषेध हो जाता है। अब अग्रिम सूत्र है पंचम्या अत। इस सूत्र की पहले हम सोदाहरण व्याख्या पढ़ेंगे, फिर यहीं से सिद्धि में पंचम्या अत सूत्र के द्वारा क्या लगाया जाता है वह मैं बताऊंगी। तो पहले देखिए आप पंचम्या अत, इस सूत्र का अर्थ है पंचमी के स्थान पर अत आदेश होता है, अर्थात युष्मद और अस्मद शब्दों से परे पंचमी के व्यस के स्थान पर अत आदेश होता है और यह अत आदेश अनेकाल है, इसलिए संपूर्ण व्यस के स्थान पर, संपूर्ण स्थान के स्थान पर होता है। जैसे युष्मद प्लस व्यस और अस्मद प्लस व्यस स्थिति में प्रस्तुत सूत्र द्वारा, प्रस्तुत सूत्र कौन सा है जिसकी हम व्याख्या कर रहे हैं, अर्थात पंचमिया अत सूत्र के द्वारा व्यस के स्थान पर अत आदेश होकर युष्मद प्लस अत और अस्मद प्लस अत रूप बनते हैं। तो इस प्रकार से पंचमिया अत इस सूत्र की ये साधारण व्याख्या हो गई है। अब हम सिद्धि कर रहे थे तो पुनः मैं बता रही हूँ कि सिद्धि में हम पंचमिया अत, मैंने पहले बताया था कि व्यसो अभ्यम से व्यस के स्थान पर अभ्यम आदेश होता है, किंतु अग्रिम सूत्र द्वारा निषेध हो जाता है और अग्रिम सूत्र कौन सा है, पंचमिया अत। तो हम सिद्धि में लिखेंगे अग्रिम सूत्र के द्वारा निषेध हो जाता है। इसके बाद लिखेंगे पंचमिया अत सूत्र से व्यस के स्थान पर अत आदेश होकर युष्मद प्लस अत और अस्मद प्लस अत रूप बनते हैं। तब शेषे लोप सूत्र द्वारा टी अद का लोप करने पर युष्म में म हलंत हो गया प्लस अत बराबर युष्मत अस्म टी अद का लोप किया अस्मत की भी, तो अस्म में म हलंत हो गया तो अस्म प्लस अत बराबर म में अ मिल गया तो अस्मत। इस प्रकार से युष्मत और अस्मत रूप सिद्ध होते हैं। शेषे लोप सूत्र द्वारा ही युष्मद और अस्मद के अंतिम दकार का लोप करने पर युष्म प्लस अत, युष्म में म पूरा है, अस्म प्लस अत, अस्म में भी म पूरा है, तो युष्म प्लस अत और अस्म प्लस अत रूप रहते हैं। तब अतोगुणे सूत्र के द्वारा अ प्लस अ के स्थान पर पररूप एकादेश अ करने पर युष्म म हलंत हो गया अ त बराबर युष्मत और अस्म म हलंत अ त बराबर अस्मत रूप सिद्ध होते हैं।
अब अगला सूत्र आप देखिए, तब ममौ गसी, इससे षष्ठी एकवचन के तब और मम सूत्र सिद्ध होते हैं। गसी परे होने पर, गसी गसी अर्थात सप्तमी एक वचन का रूप है तो गस परे होने पर। युष्मद और अस्मद शब्दों की मकार पर्यंत भाग युष्म और अस्म के स्थान पर क्रमशः तब और मम आदेश होते हैं। अब तब और मम आदेश भी अनेकाल है, इसलिए ये संपूर्ण स्थान के स्थान पर होते हैं, अर्थात संपूर्ण युष्म और अस्म के स्थान पर होते हैं। जैसे युष्मद प्लस गस तथा अस्मद प्लस गस, इस स्थिति में युष्मद और अस्मद के मकार पर्यंत भाग युष्म और अस्म के स्थान पर प्रस्तुत सूत्र द्वारा, यानी तव ममो गसी, इस सूत्र के द्वारा क्रमशः तव और मम आदेश होकर तव अदगस और मम अदगस रूप बनते हैं। इस प्रकार यह तव ममो गसी सूत्र की सौदाहरण व्याख्या हुई। आज के लिए बस इतना ही। प्रिय विद्यार्थियों, मेरे इस channel S M M A zero four doctor Saroj Mehta को जिसने भी अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब सब्सक्राइब अवश्य कीजिए और इस वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए। धन्यवाद।